संयाद्री ची उन्जी भंजें सिचो विस्टास आधर्निय सभावती जी पुरा विश्व अनेक चुनावतियों से जूज रहा है शाहिद ही किसी ने सोचा होगा कि मानवजात को ऐसे कठिन दौर से गुजरना पड़ेगा ऐसी चुनावतियों के बीच इस दसक के प्राणव में ही हमारे आधर्निय राश्पती जी ने जो संयुक्त सदन में अपना उद्भोधन दिया वो अपने आत्मे इस चुनावतियों भरे विश्व में एक नई आशा जगाने वाला नया उमंग पैदा करने वाला और नया आत्म विश्वास पैदा करने वाला राश्पती जी का उद्भोधन रहा आत्म निर्भर भारत की रहा दिखाने वाला और इस दसक के लिए एक मार्ग प्रसस्त करने वाला राश्पती जी का उद्भोधन रहा अधन्य स्वापती जी मैं राश्पती जी का तहरे दिल से आभार वैस्त करने के लिए आज आप सब के बीच खड़ा राजसभा में करीब 13-14 घंटे तक 50 से अधिक मान्य सदस्यों ने अपने विचार रखे बहुमुल्य विचार रखे अनेक पहलूओं पर विचार रखे और इसलिए मैं सभी आधनिय सदस्यों का रदय पुर्वक आभार भी व्यक्त्य करता हूं इस चर्चा को सम्रद्द बनाने के लिए अच्छा होता कि राश्पती जी का भाषन सुनने के लिए भी सब होते तो लोगतंत्र की गरिमा और बढ़ जाती और हम सब को कभी गिलान सिक्वा न रहता कि हमने राश्पती जी का भाषन सुना नहीं था लेकिन राश्पती जी के भाषन की ताकत इतनी थी कि न सुनने के बावजुद भी बहुत कुछ बोल पाए यह अपने आप में उस भाषन की ताकत थी उन विचारों की ताकत थी उन आदर्शों की ताकत थी कि जिसके कारण न सुनने के बाद भी बात पहुँच गई और इसलिए मैं समझता हूं इस भाषन का मुल्ड़ अलेक गुना है आदरेने समझती जी जैसे मैंना कहा अलेक चुनावतियों के बीच राष्ट्रदीजी का इस दसक का प्रतम भाषन हुआ हूं लेकिन ये भी सही है कि जारे पूरे विश्व पटल के दरब देखते हैं भारत की युवां मन को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि आज भारत सच के इस अर्थ मैं एक आउसरों की भूमी में अनेक आउसर हमारा इंतजार कर रहे हैं आर इसलिए जो देश युवा हो जो देश उतसां से भरा हुआ हो जो देश अनेक सपनों को लेकर के संकल्प के साथ सिध्धी को प्राप्त करने के लिए प्रयासरत को वो देश इन अवसरों को कभी जाने नहीं दे सकता हम सब के लिए यह भी एक आउसर है कि हम आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं यह अपने आप में प्रेरख आउसर है हम जहां भी हो जिस रूप में हो माभारति के संतान के रूप में इस आज़ादी के 75 वे परव को हमने प्रेरणा का परव बनाना चाहिए देश को आने वाले वर्षों के लिए तैयार करने के लिए कुछ और कुछ कर गुजरने का होना चाहिए और 2047 में देश जवाजादी की सतावदी मनाएं तब हम देश को कहा तक ले जाएंगे इन सपनों को भार बार हमने लेते रहना चाहिए आज पुरे विश्व की नजर भारत पर है भारत से अपेच्छाएगी है और लोगों में एक विश्वास भी है कि अगर भारत ये कर लेगा तुनिया की बहुतिक समस्याओं का समाधा वही से हो जाएगा ये विश्वास आज दुनिया में भारत के लिए पुड़ा है अधनिया सभापती जी जब मैं अवसरों की चर्चा कर रहा हूँ तब महा कभी मैथिली सांग गुप्त जी की कविता को मैं उत्वोशित करना चाहूँगा गुप्त जी ने कहा था अवसर तेरे लिए खड़ा है अवसर तेरे लिए खड़ा है फिर भी तुछुपचाप पड़ा है अवसर तेरे लिए खड़ा है फिर भी तु चुपचाप पड़ा है तेरा कर्मख्षेत्र बड़ा है तेरा कर्मख्षेत्र बड़ा है पल पल है अनमोल अरे भारत उठ अरे भारत उठ आँठे खोड ये मैं तिरी सरांग गुपते जीने कहा था लेकिन मैं सोच रहा था इस कालखन में 21 विशदी के आरम में अगर उनको लिखना होता तो क्या लिखते मैं कल्पना करता था कि वो लिखते अवसर तेरे लिए खड़ा है तू आत्म विश्वात से भरा पड़ा है हर बाधा हर बाधा हर बंदिस को तोड़ हर बाधा हर बंदिस को तोड़ अरे भारत अरे भारत आत्मंदिर भरता के पत्परदों आत्मंदिर भरता के पत्परदों करोना के दोरां किस प्रकार की वैश्विक परिस्थित्या बनी कोई किसी की मदद कर सके यह असंभव हो गया एक देश दूसरे देश को मदद न कर सके एक राज्य दूसरे राज्य को मदद न कर सके यहां तक की परिवार का एक सदस्य दूसरे परिवार की मदद सदस्य की मदद न कर सके वैसा माहोल कोरोना के कारण पैदा हुआ भारत के लिए तो दुनिया ने बहुत आशंकाई जिताई थी विश्व बहुत चिंतिक था कि अगर करोना के इस महामारी में अगर भारत अपने आपको समान नहीं पाया तो नसरे भारत लेकिन पूरी मानुवजात के लिए कितना बड़ा संकट आ जाएगा यह आशंकाई सबने थे पाई करोड़ों लोग फ़स जाएंगे लाखों लोग मर जाएंगे हमारे यहां भी डराने के लिए भरपूर बाते भी हुए और यह क्यों हुआ यह मैरा सवाल नहीं है क्योंकि एक अन्नोन ऐनिमी क्या कर सकता है किसी को अंदाज नहीं था हर एक ने अपने तरीके से आकलन्द किया था लेकिन भारत ने अपने देश के नागरिकों की रक्षा करने के लिए एक अन्नो नैनी में से और जिसकी कोई पुर्व परपरा नहें देख वे ऐसी चीज को ऐसे बील किया जा सकता है इसके लिए ये प्रोटोकॉल हो सकता है हो सकता है कुछ विद्वान सामर्थवान लोग उनको कुछ और विचार हो सकता है लेकिन था ये एक अन्नो नैनी में था और हमें रास्ते भी खोजने थे रास्ते बनाने भी थे और लोगों को बचाना भी था उस समय जो भी इश्वर ने बुद्धी शक्ती सामर्थ दिया इस देश ने उसको करते हुए देश को बचाने में भर्सक काम किया है और आज दुनिया इस बात का घर्व कर रही है किस वाकई भारत ने दुनिया की मानुजार के रख्षा करने में बहुत बड़ी एहम भूमिका ये भाई ये लड़ाई जीतने का यश किसी सरकार को नहीं जाता है न किसी व्यक्ति को जाता है लेकिन हिंदुस्तान को तो जाता है करने में क्या जाता है विश्व के सामने आत्मिश्वास के साथ बोलने में क्या जाता है इस देश ने किया है गरीब से गरीब व्यक्ति ले इस बात को किया है उन समय सोशल मीडिया में देखा होगा फुत्पात पर एक छोटी जोपड़ी लगा करके बैठी हुई गुड़ी मा भुभी घर के बाप नी जोपड़ी के बाहर दिया चला करके भारत की शुप के लिए कामना करके हम उसकी मैझाग उड़ा रहे हίं उस भावनाओं का मखोड उड़ा रहे हैं प्रॉछ जिसने कभी स्कूल का दरबाजा नहीं देखा था उसके मन में भी देश के लिए जो भी दिया जहला कर दीश की सिवा कर सतना हो टो करूँ इस भाव से किया था और उसने देश में अपनी शक्ति का जागरण किया था अपनी शक्ति का सामर्था का परिच्य करवाया था लेकिन उसकी भी मजाग उड़ाने में मजा रहा है धिरोध करने के लिए कितने उद्द्धे हैं जी और करना भी चाहिए लेकिन ऐसी बातों में न भुल जे जो देश के मनुबल को तोड़ते हैं जो देश के सामर्थे को नीचा आगते हैं इससे कभी लाब नहीं होता है हमारे कोरोना वरियर्स हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स आप कल्पना कर सकते हैं जिए जब चाड़ो तरभ भाई किसे से कोरोना आ जाएगा तो ऐसे समय डूटी करना अपनी जिम्यमाजों के निभाना इस छोटी सीचा नहीं है इसका गर्व करना चाहिए उनका आधर करना और इन सब के प्रयासों का प्रणाम है कि देश ने आज ये करके दिखाया हम जड़ा भुदकाल की दरब देखें यह आलोचना के लिए नहीं है उस सित्यों को हमने जिया है कि कभी चेचक की बात होती थी कितना भाई भाल जाता था पोलियों कितना डरावना लगता था उस उसकी वैक्षिन पाने के लिए क्या क्या मेहनत करनी पड़ते दी कितनी तकलिवे उठानी पड़ते दी मिलेगा कम मिलेगा कितना मिलेगा कैसे मिलेगा कहसे लगाए यह दीन हमने भीता है ऐसी स्थितिमें उन दिनों को गरियात करे तो पताई दलेगा कि आश जिनको इतने कम समय में मिश्ण मोड में हमारे वैज्ञानिक भी जुटे रहें ये मानुज्यात के हितिहास में भारत के योगदान एक गवरव पुर्ण गाथा है इसका हम गवरव करें और उसी मैंसे नए आत्मिश्वास की प्रेणा भी जगती है हमने उस नए आत्मिश्वास की प्रेणा को जगाने के ऐसे प्रयासों को है आज देश गर्व कर सकता है कि दुनिया का सबसे बड़ा टीका करना भ्यान इसी मेरे देश में छलगा रहा है विश्व में तीज गर्ती से टीका करना आज कहीं हो रहा है तो इसी हम सब की माँ भारती के गोद में हो रहा है और भारत का यह सामर्थ है कहां नहीं पहुंचा है भाच करोना ने भारत को दुनिया के राथ रिस्टों में एक नई ताकत दी है जब शुरू आप में कौन सी दवाई काम करें की वैक्सिन नहीं थी तो सारा विश्व का ध्यान भारत की दवाईयों पर गया विश्व में फार्मसी के हब के रूप में भारत उभर करकर आया डेड़ सो देशों में दवाई पहुंचाने का काम उस संकटकाल में भी इस देश ने किया है मानम जाद के रखा के लिए इतना ही नहीं इन समय वैक्सिन के समद में भी है विश्व बड़े गर्व के साथ कहता है कि हमारे पास भारत की वैक्सिन आ गई है हमारे पास भारत की वैक्सिन आ गई है हम सब को बागव है कि दुनिया के बड़े बड़े अस्पताल में भी है बड़े-बड़े लोग भी जब आपरेशन कराने जाते हैं कोई बड़े मेजर आपरेशन के लिए और आपरेशन थेटर में जाने के बाद पट्रिया सुनुन के पहले उसकी आँखे ढूंगती है कि कोई हिंदुस्तानी डॉक्टर है कि नहीं है और जैसे ही एकाद टीम के अंदर एकाद भी हिंदुस्तानी डॉक्टर दिखता है उसका विश्वास हो जाता है अब आपना सुनुन यह देश ने कमाया है इसका हमें गर्व होना चाहिए और इसलिए इसी गर्व को लेकर के आपना स्थान बनाया जैसे बैस्वीक समंदो में भारत ने अपने एक विश्व से पहचान बनाई है अपना स्थान बनाया है वैसे ही भारत ने हमारे एक फेडरल स्ट्रुक्चर को इस कोरोना के कालखंड में हमारी अंतर भूत ताकत क्या है संकट के समय हम कैसे मिल करके काम कर सकते हैं एक ही दिशा में सब शक्तियां लगा करके हम कैसे प्रयास कर सकते हैं यह केंद्र और राज्य ने मिल करके करके दिखाया है मैं राज्यों को भी क्योंकि इस सदन में राज्यों की अपनी फ्लेवर होती है और इसलिए इस सदंदत में विशेश रुप से राज्यो का भी अभिनंदन करता हूं और कोपरेटिव फेडरलिजम को ताकत देने का काम इस कोरोना के संकट को अवसर में पलटने का काम हमारे सभी ने किया है इसलिए सब कोई अभिनंदन के अधिकारी है यहां पर लोकतंतर को लेकर के काफी उपदेश दिये गए बहुत कुछ कहा गया और लेकिन मैं नहीं मामता हूं कि जो बाते बताई गई है देश का कोई भी नागरिगिस पर भरोसा करेगा भारत का लोकतंतर ऐसा नहीं है कि जोज की खाल हम इस प्रकार से उपदेड़ सकते हैं ऐसी गल्पी हम न करें और मैं सिमान डेरिक जी की बात सुन रहा था बढ़िया बढ़िया शब्दों का प्रयोग हो रहा था प्रेड मौम पीच इंटी मेडिटेशन हाउडिंग जोब सब्दों सुन रहा था तो लग रहा था कि अब बंगाल की बात पता रहे है कि देश की बता रहे है सुनते हैं तो वही बात साइड गल्ती से जहां बता भी हो कि कॉंग्रेश के मारे वाजवा साब पी कापी अच्छा अता रहे हैं और इतना लंबा खीच करके बता रहे हैं तो मुझे लग रहे हैं बस साब थोड़ी देर बे ये इमर्जन्सी तक पहुंच जाएंगे मुझे लग रहा था थोड़ी देर में एक कदम बार बाखी है वो 84 तक पहुंच जाएंगे लेकिन वो बाह नहीं गए खेर कॉंग्रेस देश को बहुत निराश करते आपने भी निराश कर दिया मानिए सबाबती जी मैं एक कोट इस सदन के सामदे रखना चाहता हूँ और खास करके लोकतंत्र पर जो लोक शक उठाते हैं भारत की मुलभुत शक्ति पर जो शक उठाते हैं उनको तो मैं दिशे साग्रेसे कहूंगा इसको समझने का प्रयास करें हमारा लोकतंत्र किसी भी माइने में वेस्टन इंस्टिटूशन नहीं है ये एक हूमन इंस्टिटूशन है भारत का इतिहास लोक तांत्रिक समस्तानों के उधारणों से भरा पड़ा है प्राचीन भारत में 81 इक्यासी गनतंत्रों का वरनन हमें मिलता है आज देश वास्यों को भारत के राष्टवाद पर चोड़ तरफा हो रहे हमले से आगाह करना जरूरी है भारत का राष्टवाद ना तो संकेन है न स्वार्थी है और ना ही आक्रमक है ये सत्यम, स्वीवम, सुंद्रम के मुल्यों से प्रेवित हैं अनकोट अधनिय सभावती जी ये कोटेशन आजाधित फोच की प्रथम सरकार के प्रथम प्रधान मंत्री नेता जी सुभाज चंद्र बोश और संयोग है ये 125 विजेंति आज हम मना रहे हैं हमको कोशने लग गए हैं मैं तो कभी-कभी हरान हो जाता हूं दुनिया जो हमें कोई शब्द पकड़ा जेती हम भी उसको पकड़ करके चल परते हैं दुनिया की सबसे बड़ी देमोकरशी दुनिया की सबसे बड़ी देमोकरशी यह लोगतंत्र की जन्नी है हम सिर्क बड़ा लोगतंत्र ऐसा नहीं है यह देश लोगतंत्र की जन्नी है यह बात हमें हमारी आने वारी प्यूडियों को सिखानी होगी और हमें गर्वसी बात को बोलना होगा क्योंकि हमारे पुरवजों ने विरास्ता समें दी है भारत की शासन ववस्ता टेमोक्रिस्टिक है सिर्फ इसी वज़े से हम लोगतांत्रीक नहीं है भारत की संस्कृति भारत के संस्काः भारत की परंद्वना भारत का मन लोगतांत्रीक है और इसलिए हमारी बवस्ता लोगता antrif के है। ये है इसलिए ये है स Warum नहीं है। मुस्त लोगता antrif है इसलिए ये है। और ये कसोटी भी हो चुकी है जेश कि यह। आपात काल कर उन दिनों को याद की है। कि न्याईपाली का का। हाल क्या था। मेडिया का क्या हाल था साचन का क्या हाल सब कुछ जेल खाने में परिवर्टित हो चुका था लेकिन इस दैश के संस्कार इस देश का जन्मन जो लोग-तंत्र के रगों से रंगों से रंगा हुआ था उसको कोई हिला नहीं पाया था मोका मिलते ही उसने लोग प्रूंदर को पस्ताफिक करते हैं यह लोगों की थाकत यह हमारे संस्कारों की थाकत है यह लोग जोस्तांत्री मुल्यों की रक्षा करते हुए आगे बढ़ना है। आत्मा निर्भर भारत के सबन में भी चर्चा हुई। मैं हमारे साथी धर्मेंदर बधान जी के बहुती अभ्यास पूर्ण और आत्में दिर्भर भारत के हमारी दीशा का है। विस्त्रुत उन्होंने बयान किया है। लेकि एक बास हही है कि आर्थिक्षित्र में भी आज भारत की जो एक पहुच बन रही है। कोरोना काल में दुनिया के लोग निवेश के लिए तरस रहे हैं। सारी बाते बाहर आ रही है। लेकिन भारत है जहां रिकोर्ड निवेश हो रहा है। सारे तथ्य बता रहे हैं कि अनेक देशों की अर्थस्तिती गमाडोल है। जब कि दुनिया भारत में डबल डिजील ग्रोथ का अनुमान लगा रही है। एक तरफ निराशा का माहूल हैं तो हिंदुस्तान में एक आशा की करन नजार आ रही है। यह दुनिया की तरफ से आवाज उठ रही है। आज भारत का विदेशी मुद्रा भंडा रेकॉर्ड स्तर पर है। आज भारत में अनुध बादन रेकॉर्ड स्तर पर है। भारत आज दुनिया में दूसरा बड़ा देश है। जहां पर इंटरनेट यूजर है। भारत में आज हर महीने चार लाग करोड रुपे का लेंदेन डिजिटल ही हो रहा है। यूपिया के मात्यम से हो रहा है। याद कीजिए यहां के इसी सदन के भाशन न सुन दा हाथा। दो साल तीन साल पहले। लोगों के मोबाइल कहा है। टिकना कहा है। लोग डिजिटल कैसे करेंगे। यह देश की ताकत देखिए। हर महीने चार लाग करोड रुपी है। भारत मोबाइल फॉन के दिरमाता के रुप में दूनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश बना है। भारत में रिकॉर्ण संक्या में स्टार्ट अप्स, इनिकॉंस, और जिसका विष्व में जय जयकार होने लगा है। इसी धर्ती पर हमारी युवा क्वीडी कर रही है। रिन्यूबल एनर्जी के खेत्र में विष्व के पहले पांच देशों में हमने अपनी जगा बना ली है। और आने वाले दिनों में हम उपर ही चड़ते जाने वाले है। जल होगो, ठल होगो, नभ होगो, अंत्रीक्षोगो, भारत हर खेत्र में अपनी रक्षा के लिए अपने सामर्ते के साथ खड़ा है। साथ जीकल स्ट्राइक हो या एर स्ट्राइक भारत की केपबिलिटी को दुनिया ने देखा है। आदर इने सभापती जी, दो हजार चौदा मैं जब पहली बार मैं इस तदन में आया था। इस परिशर में आया था। और मुझे नेता के रुप में जब तुना गया था। तो मेरे पहले भाशन में मैंने कहां था। कि मेरी सरकार गरीबों को समर्पीताया है। मैं आज दुबार आने के बाद यही बात के दोहरा रहा। और हम ना हमारी डारेक्शन बड़ली है। ना हमने डाइलूट किया है ना डाइवर्ट किया है। उसी मिजाज के साथ हम काम कर रहे हैं। क्योंकि इस देश मरें आगे बढ़ने के लिए लिए हमें गरीवी से मुक्त होना ही होगा। हमें प्रयासों को जोडते ही जाना होगा। पहले के प्रयास होगे होंगे तो उसमें और जोड़ना ही पड़ेगा, हम रुख नहीं सकते हैं, जितना कर लिया भौत हैं नहीं रुख सकते हैं, हमें और करना ही होगा, आज मुझे खुशी है, कि जो मुल्भूत आवशकता है, इस ओफ लिवीन के लिए, और जिसमें सा आत प्रवतार नहीं रहेगा, तो मेरा अनुब और इसलिए मुझे खुशी है, दस करोड से जादा साउचाले बने, एक फोटी बन करोड से जादा लोगों के बैंक खाते खुझे, दो करोड से अधिक गरीबों के घर बने, आट करोड से अधिक मुप्त गैस के कनेक्शन दिये पाँच लाग रुपे तक मुप्त इलाच गरीब की जिंदगी में बहुत बड़ी ताकर रहे हैं, जो गरीबों के जीवन में बढ़लाव ला रही है, नया भी स्वास परदा कर रही है, अधियर सा भापती जी, चुनोतियां है, अगर चुनोतियां नहोती, ऐसा कोहीं कुछ नजर ने आएगा, दुनिया का समरुद्य बे समरुद्य जर, उसको भी चुनोतियां होती है, उसकी चुनोतिया अलग प्रकार्थी होगी, हमारी चुनोतिया अलग प्रकार्थी है, लेकिन तय हमें ये करना है, कि हम समस्या का हिस्सा बनना चाहते हैं, कि ह हम समस्या का हिस्सा बने तो राजनीती तो चल जाएगी लेकिन अगर हम समाधान का माध्यम बनते हैं तो राष्टनीती को चार चान लग जाते हैं हमारा दाईत्व है हमें वर्तमान पीड़ी के लिए भी सोच ना है हमें भावी पीड़ी के लिए भी सोच ना है समस्य हैं तेकि मुझे विश्वास है हम स्वात मिलके काम करेंगे आत्मे विश्वास से काम करेंगे तो हम फीतियों को भी बढ़ लेंगे और हम इच्छित परणाम भी प्राप्त कर सकेंगे यह मेरा पक्का विश्वास है आदर्णिय सभापती जी सदन में किसान अंदोलन की भरपूर चर्चा हुई है जादा से जादा समय जो बाते बताई गई वो अंदोलन के समन में बताई गई किस बात को लेकर गई अंदोलन ने उस पर सब मोन रहे अंदोलन कैसा है अंदोलन के साथ क्या हो रहा है ये सारी बाते बहुत बताएगे उसका भी महत्वा है लेकिन जो मुलभूत मात है अच्छा होता कि उसकी विस्तार से चर्चा होती वैसे हमारे मान्यकरशी मंत्री जी ने बहुत ही अच्छे रंग से कोई सवाल भी पूछे हैं उन सवालों के जवाब तो नहीं मिलेंगे देवेगोडा जी का भाताभारी हूं को उन्होंने इस पूरी चर्चा को एक गामभी दिया और उन्होंने सरकार के जो अच्छे प्रयास है उसकी सरहना भी की क्योंकि वो किसानों के लिए समर्पित रहे हैं जीवन भर और उन्होंने इस सरकार के प्रयासों के सार्णा सजा और उन्होंने अच्छे सुझाव भी दिये मैं आदर्णिय देवगणा जी का रजे से आभाल व्यक्तर करता हूं कि आदर्णिय सभाबती जी कि खेती की मुल्भू समस्या क्या है कि उसकी जड़े कहां है मैं आज पूर्व प्रधान मंत्री चौधरी चरंशी जी ने जो विस्तार से वो बताया था उसी का जिक्र करना चाहनता हूं बहुत लोग हैं जो चौधरी साब की विराशत समालने का गर्व करते हैं वो जुरूर इस बात को समझने का शाइद प्रयास करेंगे वो अक्सर नाइटीन सेवेंटी सेवेंटीवन जो एग्रिकल्चर सेंसस हुआ था उसका जिक्र उनकी भाषण में हमेशा आता था और उलेकर लेकर लेकर चौधरी चरंशी जी ने क्या कहा था उनका कोट है किसानों का सेंसस लिया गया तो 33% किसान ऐसे हैं जिनके पास जमीन दो बिगे से कम है दो बिगे नहीं है दो बिगे तक है दो बिगे से कम अठारा फिस्दी जो किसान कहलाते हैं उनके पास दो बिगे से चार बिगे जमीन है यानि आदा हेक्टर से एक हेक्टर ये 51 फिस्दी किसान है ये चाहे कितनी महनत करें अपनी छोड़ी सी जमीन पर इनकी गुजर इमानदारी से उसमें हो नहीं सकती ये चोदरी चरहन सिंग्जी का कोट है छोटे किसानों की दैनियस्थिती चोदरी चरहन सिंग्जी के ये बहुत हमेशा पीड़ा देती जी और हमेशा उसकी चिंता करते थे अब हम आगे देखे ऐसा किसान जिनके पास एक हेक्टर से भी कम जमीन होती है 1971 में वे 51 प्रसंट थे आज 68 प्रसंट हो चुके है यानि देश में ऐसे किसानों के संख्या बढ़ रही हैं जिनके पास बहुत थोड़ी सी जमीन है आज लगू और सिमान किसानों की मिलाएं तो 86 प्रसंट प्रसंट किसान ज्यादा किसान के पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है और ऐसे किसानों के संख्या बारा करोड है क्या इन बारा करोड किसानों के परके हमारी कोई जिम्य बारे नहीं है क्या देश की कोई जिम्मेवाली नहीं है क्या हमने कभी हमारी योजनाओं के केंद्र में इन बारा करोड किसानों को रखना पड़ेगा के नहीं रखना पड़ेगा ये सवाल का जवाब चोधरी चरंसींजी हमारे लिए छोड़ करके गए हैं हमें जवाब को ढूंडना होगा हमें चोधरी चरंसींजी को सच्ची सरधानली देने के लिए भी इस काम के लिए जिसको जो सुझे जिसको मोका मिने सब ने करना होगा तब जाकर के हम इन कर सकते हैं अब पहले की सरकारों की सोच में चोटा किसान था क्या अगर एक बार हम थोड़ा सोचेंगे दो धान आएगा मैं आलोचनक ले नहीं कह रहा है लेकिन हमने सच मुझ मैं हम सबने सोचने क्या वोश्यक्ता है जब हम चुनाव आते ही एक कारकम करते हैं कर्जमाफी अब वो किसान का कारकम है कि बोट का कारकम है वो तो हिंदुतान में हर को भली ब्याती जानता है लेकिन जब कर्जमाफी करते हैं तक छोटा किसान उससे बंचित रहता है उसके नसीब में कुछ नहीं आता है क्योंकि कर्ज माफी जो बैंक से लोन लेता है उसके लिए होती है छोटा किसान का बेठार बैंक में खाता नहीं वो कहा लोन ले ले जाएगा हमने छोटे किसान के लिए नहीं किया है भले ही हमने राजरीति कर लिए हो एक दुएकर जमीन वाले किसान इसके पास बैंक का खाता भी नहीं है न वो कर्ज लेता है न कर्ज माफ़ी का फायदा उसको मिलता है उसी प्रकार से पहले की फसल भीमा योजना क्या थी एक प्रकार से वो भीमा जो बैंक गारंटी के रूप में काम करता था और वो भी छोटे किसान के लिए तो नसीबी नहीं होता था वो भी उनीक किसानों के लिए होता था जो बैंक से लोन लेता था और उसका इंशांस होता था तो बैंक वालों को भी एक विश्वास होता था चल जाता था आज दो हेक्टर से कम कितने किसान होगे सींचाय की सुविधा भी छोटे किसान के नशिब नहीं बड़े किसान तो बड़ा बड़ा पंप लगा देते थे विज ली भी मुफट मिल जाती थी उनका काम चल जाता था चोटे किसान के लिए तो सीचाई के भीद लिए दिक्कत थी, वो तो कभी टूबले लगाई नहीं सकता था, कभी-कभी तो उसको बड़े किसान से पानी खरीदा पड़ता था, और जो दाम मांगे वो दाम देना पड़ता था, यूरिया, बड़े किसान तो यूरिया प्राप हमने कुछ परिवर्तन किया हमने फसल भीमा योजना का दाइरह बढ़ा दिया ताकि किसान छोटा किसान भी उसका फाइदा ले से के और बहुत मामुली रकम से ये काम शुरू किया और पिछले चार-पांच साल में फसल भीमा योजना के तहर नब्बे हजार करोड रुपिये उसके क्लें किसानों को मिले मामुले क्पा मmarkets भी आंकड़ा बढ़ा हो जाता है कि छोटा किसानों का किसान केड़ी ह तक किसान क्रेडिट कर विए लेकिन बड़े किसानों तक गए और वो बैंक से बहुत ही कुछ तो पराजों में जीरो परसंट से ब्याद से उनको मिल जाते थे पैसे और उनके कोई जोज जंदा व्यापार होता था पैसे वहां भी लेज जाते थे छोटे किसान के नसीब में यह नहीं था, हमने ताइक के हिंदुतान के हर किसान को क्रेडिक कार देंगे, इतना ही ने हमने उसका तो धारा फिशर्मेन तक भी बढ़ा दिया, ताकि वो भी इसका फ्राइटा उटा सके, और कौने 2 करोर से ज़यादा किसानों के किसान कrentि का काम पहुंच चुका है और बाकि भी राज्जों से आगरे कर रहा हैं कि लगातार उसको आगे बढ़ाएं ताक कि ज़यादा से ज़यादा किसान इसका लाफ उड़ा सके और राज्यों की मदद जितनी जादा मिलेगी उतना ज़ादा एक काम हो जाएगा उसी प्रकार से हम एक योजना ले आए प्रणाद मत्री संबान ने दी योजना सीधे किसान के खाते में और ये गरीब किसान के जिसके पास कभी इस प्रकार की मदद ने पहुंची दस करोड ऐसे परिवार हैं जिन को इसका लाभ मिल गया और अगर बंगाल में राजनीती आड़े ना आती तो बंगाल के किसान भी जूड़ गए होते तो यह आकड़ा उससे भी जादा होता और अब तक एक लाग पंदरा हजार करोड रुपिया इन किसानों के खाते में गया है यह दरीत खोटे किसा उनके पांग गया हमारी सभी योजनाओं के यह चेंद्र भिंदि में 100% किया, 100% के पीशे इराद हमारा यही था, कि गरीब से गरीब किसान तक भी यूरिया पहुंचने में रिकावटना हो, यूरिया डाइवर्ट होता है, बंध हो, और उसमें हम सफ़ल पही हुए, छोटे और सिमान किसानों के लिए, हमने पहली बार, पेंशन की सुविधा की योजना लेकर क्या है, और मैं देख रहा हूँ, कि धीरे धीरे हमारे छोटे किसान भी आ रहे हैं, उसी प्रकार से प्रधान मंत्री ग्रामशड़क योजना, प्रधान मंत्री ग्रामशड़क योजना यह सिरफ एक रोड नहीं है, यह किसानों की घाउं की जिन्दगी को बदने का एक बहुत बड़े यस रेखा होती है, और इसलिए हम ने उस पर भी बल दिया, पहली बार हमने किसान रेल की कलपना की, छोटा किसान का माल भीकता नहीं जा, आज किसान रेल के खारान, गाउं का किसान रेल्वे के माध्रम से मुंबई के बाजार का अपना माल बेचने लगा है उसका लाब ले रहा है छोटे किसानों को फायदा हो रहा है किसान उडान के द्वारा हवाई जहां थे अब ज़से हमारे नौर्ट इस इतने बढ़िया बढ़िया चीजे लेकिन ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टिम के अभाव में वहां का किसान हमारा बेनिफेट नहीं ले पाता था आज उसको किसान उडान योजरा का लाब गिल रहा है छोटे किसानों की परिशानियों से हर कोई परिचित है समय समय पर उनके सशक्तिकर्ण की मांग भी उठी है हमारे आधनिया शर्द तुमार जी और कॉंग्रेस के बिरे हर किसी ने हर कुर्शी सुधारों की वकालत की है कोई पीशे नहीं है क्योंकि हरे एक को लगता है कर पाए है ने कर पाए है तike लेकिने होना चाहिए ये बात हरें की निकली हुई है और आज नहीं जब भी जो जहाते समने की हुई है और सभर्रावजी ने तो अभी एक बयान भी दिया कि मैं सुधारों के पक्ष में हूँ ठीक है पद्ददी के समन में में सवाल है लेकि सुधारों का विरोग ने किया है और इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें इस विशे में हमारे साथी सिमान सिंधिया जीने बहुत यह अच्छे डंग से कई पहलूं पर इस कानून को लेकर के यहां पर यह सारी बाते पिछले देव दश्रक से लगातार चलते हैं हर फ़र्म में चली ऐसा नहीं है कि कोई हमारे राड़े के बार हो खार ने कहा है और हरे को लगाए कि अब समय आगाया हो जाए अब समय आगाया यह ठीक है फुर्स्टू पामा कोई इधर उधर हो सकता है कोई यह दावा नहीं कर सकता है कि हमारे समय की सोच बहुत ही बढ़िया थी मैं भी दावा नहीं कर सकता हूं कि हमारे समय की सोच बढ़िया है रुकामटे डालने से प्रगति कहां होती है जी और इसलिए लेकिन मैं हरान हूं अचानक यूटन ले लिया भे ऐसा क्यों किया ठीक है आप आंदोलन के मुद्धों को लेकर के इस सरकार को घेर लेते हैं लेकिन साथ साथ किसानों को भी कहते हैं कि भाई बढ़ना बहुत ज़ जाती है कि अपने ही विचार शूट जाते हैं लेकिन जो ये सब कर रहे हैं अच्छा है आदनिय दॉक्तर मनमान सिंग की हमवजूद है मैं उनी का एक कोट आज बोड़ पढ़ना चाहता हूं हो सकता है जो यूटन कर रहे हैं वो मेरी बात माने या न माने मनमान सिंग जी क in the 1930s which prevent our farmers from selling their produce where they get the highest rate of return. it is our intention to remove it is our intention to remove all those handicaps which come in the way of India realizing its vast potential as one large common market this Adhanian Manmohan Singh Ji the Adhanian Manmohan Singh Ji the Adhanian Manmohan Singh Ji is the Kisan ko upaj bечene ki aajadhi dila ne Bharat ko aik kriši bhajara dila ne kishamhan me apna irada vyakti kiya tha and he is a work and I am a and I am a I am a manmohan Singh Ji nene kaha tha woha modi ko karna pade raha I am a manmohan Singh Ji ji please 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 or maja yeh hai ki joh log political baiyan baji karta hai uchhal uchhal karke unke woha toh paribar meh shahdi hoti toh bhi phufi nara jo karke hekai diyeh, mujhe gaa hua bula yaha oho toh rata hai itala buram na paribar hai toh rata hai hai हम कुछ और बातों के और भी जान दें अब देखिए दूद उत्पादर किसी बंदनों में बंदा हुआ नहीं न परशुपालक बंदनों में बंदा हुआ है न दूद बंदनों में बंदा हुआ लेकिन मज़ा देखिए दूद के ख्षित्र में या तो प्रावेट या कोपरेट दोनों एक ऐसी बड़ी मजबूत चेन बनाई हैं, दोनों मिलकर के इस काम को कर रहे हैं, और एक बहत्रीन सप्लाई चेन हमारे देश में बनी है, इसको हमने, जो अच्छा है उसको, और ये मेरे काल में नहीं बना, आ आदातर बाजारों का सीधा संपर रहता है, बाजारों के दखल हट गई है, इसका लाब मिल रहा है, क्या डेरी वाले सफल सब्जी खिरने वाले उद्यमी परशिपालों की किसान, क्या जमीन पर कप्जा हो जाता है, उनका परशुपालों परशुपर कप्जा हो जाता है, हमारे देश में डेरी उद्योग का योगदान क्रिशी अर्थे वबस्ता के कुल मुल्य में 28 प्रतिशत से भी ज़्यादा है यानि इतना बड़ा हम एगरिकल्टर की चर्चाएं करते हैं इस पहलू को हम भूल जाते हैं 28 प्रसें कॉंटिबिशन है और करीब करीब आठ लाग करोड रुप्यों का कारोबार है जितने रुपय का दूद होता है उसका मुल्य अनाज और दाल दोनों मिला ले तो उससे ज़्यादा है हम कभी स्थर्व जर देते ही नहीं है पशु पालकों को पूरी आज़ादी अनाज और दाल पैदा करने वाले छोटे और सिमान किसानों को जैसे पशु पालक को आज़ादी मिली है इनको आज़ादी क्यों नहीं मिलने चाहिए और इन सवालों के जबाब हम दूड़ेंगे तो हम सही रास्ते पर चलेंगे आदनी जबाबती जी ये बात सही है जैसा हम लुकों की स्वभाव रहाए घर में भी थोड़ा सा भी परिवर्तन करना हो तो घर में भी इक तनाव जूर चेर यहां कर रोकी टेबली हां कर रोका गर में भी होता है इतना बड़ा देश है और जिस प्रकार की परंपराओं से हम पले बढ़े हैं तो यह मैं स्वाभाविक मानता हूं जब भी कोई नई चीज आती है तो सोड़ा बहुत रहता ही है हमारी हां कोई असंजम असामनजस की स्थिती भी रहती है लेकिन ज़र वो द यह वैल डॉकुमेंटेड है और देखने जैसा है कुशी सुधार के लिए सक्त फैसले लेने के उस दौर में शास्त्री जी का हाल यह था कि अपने साथियों में से कोई क्रशी मंत्री बनने को त्यार नहीं होता था क्योंकि लगता था कि यह ऐसा है हाथ जल जाएंगे और क साथ्री जी को सी सुब्रह्मίν जी को क्रिशी मंत्री बना रा पड़ा था और उन्होंने रिफोर्म की बाते की योजन आयोगने उसका भिरोत किया था मज़ा देखिये ओजन आयोगने भिरोत किया था विक्त tumorala ge Sahidpuri cabinate के अंधर भी विरोत का स्वर उठा था लेकिन देशक भलाई के लिए सास्त्री जी आगे बढ़े और लेप पार्टी जो आज भाषा बोलते हैं नहीं वो ही उसमय बोलते थे वो यह कर दे अमेरिका के इशारे पर सास्त्री जी ये कर रहे हैं अमेरिका के इशारे पर कॉंग्रेस ये कर रहे हैं सारे जितना आज मेरे खाते में जम कॉंग्रेस के निताओं को यह सब को लेप वाले जो आज भाशा बोलते हैं वो उस समय भी उन्होंने यही भाशा बोली थी कुरूसी सुधारों को छोटे किशानों को बरबाद करने वाला बताया गया था कि देश भर में हजारों प्रदर्शन आउजित हुए ते बरा मुमन चला था इसी बाहूल में भी लाग बादूर सास्त्री जी और उसके बाद के सरकार जो करती रही उसी का परिणाम है कि जो हम कभी पी यल 480 मंगवा करके खाते थे आज देश अपने किसान ने अपनी मिट् रिकॉर्ड उत्पादन के बावजूद भी है हमारे क्रिशिक शेत्र में समस्या है कोई यह तो मनना नहीं कर सकता है समस्या नहीं है लेकिन समस्याओं का समाधान हम सबको मिलकर के करना होगा और मैं मानता हूँ कि अब समय ज्यादा इंतजार नहीं करेगा हमारे राम गोपाल जी ने बहुत इच्छी बात कही कि उन्होंने कहा भी करोना लोगडाउं में भी हमारे हमारे किसानों ने रिकॉर्ड उत्वादन किया, सरकार ने भी बीज, खाथ, सारी चीजे कॉरोना काल में भी पहुंचाने में कोई कमी नहीं होने दी, कोई संकर नहीं आने दिया, और उसका सामुई परणा मिला, कि देश के पास यह भंडार भरा रहा, उपज की रिकॉर्ड है, हर कानुन में दो साल, पांच साल के बाद, कभी दो महिने, दो, तीन महिने के बाद, सुधार करते ही करते हैं, हम कोई स्टेटिक अबस्ता में जीने वाले लोग ठोड़े हैं जी, जब अच्छे सुझाव आते हैं, और सरकार भी अच्छे सुझावों को, और सिर्व हमा आगे बढ़ना चाहिए, मैं आप सब को निमंत्रल देता हूँ, आईए, हम देश को आगे ले जाने के लिए, कृषिक शित्र की समस्याओं का समाधान करने के लिए, आंदोलन कारियों को समझाते विए, हमने देश को आगे ले जाना होगा, हो सकता है, कि साहिद आज नहीं त अच्छा हो, आपके खाते में आओ, मिलकर के चले, और मैं लगातार, हमारे कृषिम मंत्री जी, लगाता किसानों से बात्चीत कर रहे हैं, लगातार मिटिंगे हो रही हैं, और अभी तक कोई, कोई तनाव पैदा नहीं हुआ है, एक दूसरे की बात को समझने का, समझाने क प्रयास चल रहा है, और हम लगातार अंदोलन से जुड़े लोगों से प्रार्शना करते हैं, कि आप अंदोलन करना आपका हक है, लेकिन इस प्रकार से बुजूर्ग लोग वहां बैठे हैं, ये ठीक नहीं है, आप उनको सब को ले जाएए, आप अंदोलन को खत्मक कीजि ये बात निश्चित हैं, हमारी खेती को खुशाल बनाने के लिए, फैसले लेने का ये समय है, ये समय को हमने गवा नहीं देना चाहिए, हमें आगे बढ़ना चाहिए, देश को पीछे नहीं ले जाना चाहिए, पक्ष हो, विपक्ष हो, आंदोलर साथी हो, इन सुधारों को हमने मोका देना चाहिए, और एक बार देखना चाहिए, कि इस परिवर्तन से में लाग होता है कि नहीं होता है। कोई कमी हो उसको ठीक करेंगे और कहीं डिलाई है तो उसको कसेंगे यह था तो है नहीं कि सब दर्वाजे बन कर दिये बस और इसलिए मैं कहता हूं मैं विश्वाद दिलाता हूं कि मंडिया अधिक आधुनिक बने अधिक प्रतिश्पर्दी होगी इस बेजेट में भी उसके लिए हमने प्रावधान किया है इतना ही नहीं MSP है MSP था MSP रहेगा इस सदन की पवित्रता समझें हम जिनाची करोड से अधिक लोगों को सस्ते में राशन लिया जाता है वो भी कंटीनू रहेगा इसलिए महरवानी करके भ्रम खलाने के काम में हम न चुड़े क्योंकि हमको देश ने एक विशिष्ट जिम्मेवारी दिये किसानों के आय बढ़ाने के जो दूसरे उपा है उन पर भी हमें बल देने की जरूद है आबादी बढ़ रही हैं परिवार के अंदर सदस्यों के संख्या बढ़ रही हैं जमीन के टुकड़े शोटे होते जा रहे हैं ऐसी स्थिति में हमें कुछन को जैसा करना ही होगा ताकि किसानी पर बोज कम हो और हमारे किसान के परिवार के लोग भी रोजी रोटी कमाने के लिए उनके लिए और अबसर उपलब्द करासर के लिए हमने काम करना होगा और मैं मानता हूं कि हम अगर देर कर देंगे हम अगर अपने ही राजनीती समी करणों में फसे रहेंगे तो हम किसानों को अंधकार के तरफ धकेल देंगे, कृपा करके हमें उजवल, किसानों के उजवल भविश के लिए इस से बचना चाहिए, मैं सबसे प्रार्फना करता हूँ, हमें इस बात की चिंता कनी होगी आदानिया सभाबती जी, देवी और पशुपालत हमारे कृषिक शेत्र के साथ बढ़ावा देनी के ज़रोत हैं, ताकि हमारा किसान पगबर हो, उसी प्रकारत, इसी काम के लिए, हमने फूट और माउट डिसीच के लिए बहुत बड़ा भ्यान तला है, ताकि वो किसान को, य आइन लाज किसानी से जुड़ा हुआ रहता है, उसको भी लाग होगा, हमने एक फिशरीज को भी अलग बल दिया, अलग मिनिस्ट्री बनाई, और बीस हजार करोड रुपिये, मज से संप्रदा योजना के लिए दगाया है, ताकि ये पूरे क्षेत्र को एक दाया बल मिले स्वीट रिवॉलूशन, भारत में बहुत संभावना है, और इसलिए भारत ने, किसान उसके लिए बहुत जमिन की जरूरत नहीं, अपने खेत के कौने में वो कर दें, तो भी साल में 40 जार, 50 जार लाग रुपाय, 2 लाग रुपाय, कमा लेगा हुआ, और इसलिए हम स्वी कि किसान होगा, तो एक नई कमाई कर सकता है, हमने इसको जोड़ना होगा, और मदुमख्य पारन के लिए, कोछ सेंकड़ों एकर जमीन की जरूरत नहीं है, वो आराम से अपने हाँ कर सकता है, जोड़ना है, सोलर पंप, सोलर हम कहते हैं, अन दाता उर्जा दाता बने, उसके खेत में ही, वो अपनी सोलार सिस्टेम से उर्जा भी पैदा करे, सोलार पंप चलाए, अपनी पानी की आवश्यक्ता को पूरी करे, उसके खर्च को बोच को बन करे, और फसल एक लेता है तो दो ले, दो लेता है, तो तीन ले, क्रॉप पैटर्न में बदल करना है, तो बदल कर सके, उसके दिशा में हम जा सकते हैं, और एक बात है, भारत की ताकत, ऐसी समस्याओं के समाधान करने की और नए रास्ते खोजने की रही है, आगे भी खुलेंगे, लेकिन कुछ रोग है जो भारत अस्तीर रहे, अशांत रहे, इसे लगातार कोशिश से कर रहे है, हमें इन लोगों को जानना होगा, हम यह न भूले, कि पंजाब के साथ क्या हुआ, जब बटवारा हुआ, सबसे ज़्यादा भुगतना पड़ा पंजाब को, जब 84 के दंगे हुए, सबसे ज़्य ज़्यादा आंसू बहे पंजाब के, सबसे ज़्यादा दर्दनाग गटनाओं का शिकार होना पड़ा पंजाब को, जो जम्न कश्वीर में हुआ, निर्दोशों को मौत के घाट उतार दिया गया, जो नौर्दीश में होता रहा, आए दिन बंबंदुग और गोलियों का का परोबार चलता रहा, यह सारी चीजों ने, देश को किसे ने किसी रूप में बहुत मुक्षान किया है, इसके पीछे कौन ताकते हैं, हर समय हर सरकारों ने इसको देखा है, जाना है, परखा है, और इसलिए हमें उस ज़जबे से, इन सारी समशाओं के सबाधान के लिए हम हम यह न भूलें, कि कुछ लोग हमारे, खास करके पंजाब के, खास करके सिख भाई जो दिमाज में, गलत चीजे भरने में लगे हैं, यह देश और सिख के लिए गर्व करता है, देश के लिए क्या कुछ नहीं किया हैं इसको ने, उनका जीतना हम आदर करें, उतना कम है, परमपरा हो, और मेरा भागे रहा है, मुझे पंजाब की रोटी खाने का अवसर मिला है में जिन्द की मेने, बहुत महतोपन वर्ष पंजाब में बिता है, इसलिए मुझे मुझे मालूम है, और इसलिए, जो भाशा उनके लिए कुछ लोग बोलते हैं, उनको गुमरा करने कि जो लोग प्रयास करते हैं, इससे कभी देश का भाला नहीं होगा, और इसलिए, हमें इन दिशा में चिंता करने के आवश्यक्ता है, अधानिय सभापति महोद है, हम लोग कुछ शब्दों से बड़े परिचित है, स्रम जीवी, बुद्धी जीवी, यह सारे शब्दों से परिचित है, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि पिछले कुछ समय से इस देश में एक नई जमात पैदा हुई है, एक नई बिरादरी सामने आई है, और वो है आंदोलन जीवी, यह आउन जहरा एंगे, और वो है जीवी, बुद्धों के है, मार्ण जीवी, लेकिलाओ का अंदोलन है, वो भार इतराएंगे, मधुरुद का है, मोय से जहरा जारा एंगे, कभी पर्दे के पिछे, कभी पर्दे का आचे, एक पुरी टोली है, जीवी, देवी, औ आंदोलन के बिना जी नहीं सकते हैं और आंदोलन से जीने के लिए रास्ते खोथते रहते हैं हमें इसे लोगों को पहचानना होगा को जो सब जगारे पहुंच करके और बड़ा यडियोलोजिकल स्टैंड दे दे देते हैं गुम्रहा कर देते हैं, नहीं नहीं तरीके भूनों बता देते हैं, देश आंदोलन जीवी लोगों से बचें, इसके लिए हम सब को, और ये उनकी थाकत, उनका क्या है, खुद खड़ा में कर सकते चीजें, किसी की चल रही तो जाके बेट जाते हैं, वो अपना, जो जितने दिन चले, चल जाता है उनका, ऐसे लोगों को पहचानने की बहुत आवश्यक्ता है, ये, ये सारे अंदोलन जीवी पर जीवी होते हैं, और यहां पर सब लोगों को मेरी बात से आनंद इसलिए होगा, कि आप जहां-जहां सरकारे चलाते होंगे, आपको भी ऐसे पर जीवी अंदोलन जीवी होता है, और इसलिए, उसी प्रकार से, एक नया, मैं चीज देख रहा हूँ, देश प्रकाथी कर रहा हैं, हम FDR की बात कर रहा हैं, for a direct investment, लेकिन गार देख रहा हूँ, इन दिनों एक नया FDR मैतान में आया है, ये नया FDR से देश को बचाना ची, FDR चाहिए, for a direct investment, लेकिन ये जो नया फ़र एफडियाई नजर का रहा है ये नए फडियाई से जुरू बचना होगा और ये नया फडियाई है foreign destructive ideology foreign destructive ideology और इसलिए इस एफडियाई से देश को बचाने के लिए हमने और जागरूत रहने की जरूत है आदेनिये सभावत दीजी हमारे देश के विकास के लिए ग्रामीन अर्थेववस्ता इसका अपना एक मुल्य है ग्रामीन अर्थेववस्ता हमारे आत्मंदिर भर भारत का एक एहम स्तम्भ है आत्मंदिर भर भारत ये किसी सरकार का कारकम नहीं हो सकता है और होना भी नहीं चलिए एक सो तीस करोड देश वांचों के संकल्प होने चाहिए है अब गर्व होना चाहिए और इसमें कोई दुविदा नहीं होनी चाहिए और महात्मा गांदी जैसे महापुरुस्वन हमें यही राथ पर दिखाया था अगर हम बहां से थोड़े हट गए हैं तो बापिस उस पट्री पर आने की जरूत है और आत्म निर्भर भारत के रिजास्ते पर हमको बढ़नाई होगा गाव और शहर की खाई को अगर हमें पाटना है तो उसके लिए भी हमें आत्म निर्भर भारत के और बढ़नाई होगे औ जैसे भी प्रश्वत्तरकाल के अंदर जल जीवन मिशन की चर्चा हो रही थी, इतने कम समय में तीन करोड परिवारों तक घर में पीने का पानी पहुंचाने का नल करेक्शन देने का काम हो चुका है। इस तार से चर्चा की, कोरोना काल में चाहि राशन हो, आर्थिक मदद हो, या मुप्त गैस, सिलिंडर, सरकार ने हर तरह से एक प्रकार से हमारी मातां और बहनों को असुविदा ना हो, इसकी पूरी चिंता करने का प्रयास किया है, और उन्होंने एक शक्ति बनकर की इस परिवार को समाला, परिस्तितियों को समाला है, कोरोना के इस लड़ाई में हर परिवार के मात्रु शक्ति की बहुत बड़ी भूमी का रही है, और उनका मैं जितना चंजवाज को रुपना कम, बहनों बेटियों का होस्ला, और मैं समत नहों का आत्मेंदिर भारत में, एहम भूमी का हमारी माताए बहने निभाएगे मुझे पुझे विश्मास से आज उद्धक्षेतर में भी हमारी बेटियों की भागीदारी बढ़ रही है नए नए जो लेवर कोर्ट बनाए हैं उसमें भी बेटियों के लिए हर सेक्टर में काम करने के लिए समान वेतन का हक दिया गया है मुद्रा उजना से सत्तर प्रतिशत जो लोन ली गई है वो हमारी बहनों के द्वारा ली गई है यहनि एक प्रगार से यह एडिशन करीब साथ क्रोड महिलाओं के सहभागता से साथ लाग से ज्यादा सेलफ एल गुरूप आज आत्मरी विभर भारत के प्रयासों को एक नई ताकत दे रहे हैं भारत की युवाशक्ति पर हम जितना जोर लगाएंगे हम जितने अवसर उनको देंगे मैं समझता हूँ कि वो हमारे देश के लिए भविष्य के लिए उजवल भविष्य के लिए मजबूत नीव बनेंगे जो राष्ट्री एजुकेशन पॉलिची आई है उस राज्य राष्ट्री एजुकेशन पॉलिची में भी हमारी युवाशक्ति के लिए नए अवसर दिये देने का प्रयास हुआ है और मुझे खुशी है कि एक लंबार से समय गया एजुकेशन पॉलिची पर चर्चा में लेकिन उसकी स्विकृति जिस प्रकार से देश में हुई है एक नाया विश्वास पदा किया है और मुझे विश्वास है कि ये नई एजुकेशन पॉलिए नई राष्टिय शिक्षा नीती हमारे देश के लिए एक नए तरीके से पढ़ने का स्विचार उनने दिखा आगवा है हमारा MSME सेक्टर रोजगार के सबसे ज़्यादा आउसर MSME सेक्टर को मिल रहे हैं और जब करोना काल में जो स्टिमुल को पृणति का निभा रहे हैं और हम इसको आगे बढ़ा रहे हम लोग प्रार्म से सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास का मंत्र ले ले कर के चल रहे हैं और उसी का प्रणाम है या नक्सल प्रफालोग चहतर हैं, दीरे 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 महां, हमारी समастьय हैं कम होती जा रही हैं, और समझेय कम होने के कारण, सूक और शान्ती का आवसर पेदा होने के कारण, विकांस की मुक्खे धारा में, ये हमारे सभी सात्यों को आने का आवसर मिल रहा हैं, अब भारत के उजवल भविश में, इस्टन इंडिया बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा, यह मैं साब देख रहा हूँ, और उसको हम, हम पूरी मजबूती से कामरा, मैं आधनिय गुलाब नभी जी को सुन रहा था, वैसे भी बड़ी मृदूता, सम्यता, और कभी भी कट शब्द का उप्योग न करना ये गुलाब नभी जी की विशेस्ता रही है, और मैं मानता हूँ कि हम सभी जो शाउसदगन हैं, उन्होंने उन से शिखने यसी चीज है, और इसलिए मैं उनका आधर भी करता हूँ, और उन्होंने जमुकश्मीर में जो चुना हुए उसकी त हाव से भापड़ा हुआ है, जमुकश्मीर आत्मन निर्भर बनेगा उस दिशा में हमारा वहाँ पंचायत के चुना हुए, बिडिशी के चुना हुए, डिडिशी के चुना हुए, और इस सब के सराना गुलाम नभी जी ने की है, इस प्रसुंसा के लिए मैं आपका भवत साभारी हुँ, लेकिन मुझे डर लगता है, आपने प्रसुंसा की, मुझे विश्वास है, कि आपकी पार्टी वाले इसको उचित स्पिरिट में लेंगे, गल्ती से G23 की राय मान करके, उल्टा नगर दे, करोना के चुनावति प्रण दौर में, सीमा पर भी चुनावति देने की कोशिश हुई, हमारे वीर जवानों के होसले और कुशलता नहीं, सटिक जवाब दिया है, हर हिंदुस्तानी के बात के खरवाना है, मुझ्खिन परिस्तितियों में भी हमारे जवान डट करके खड़े रहे हैं, तमाम साथियों ने भी हमारे जवानों के शावरियों के सराना की है, मुझ्खिन का अभारी हूँ, LAC पर जश्तिति बनी हैं, उस पर भारत का रूप बहुत स्पष्ठ हैं, और तेश उसको भली भांती देख भी रहा हैं, और गर्व भी कर रहा हैं, बार्डर इंफा सक्टर और बार्डर सिक्रिटर के लेकर, हमारी प्रतिविद्धता में, किसी प्रकार की धील आने का सवाल ही नहीं होता है, गुझाईस ही नहीं है, और जो लोग हमारा लालन पालन और हमारे विचारों का हमारा उच्छे देखते हैं, वो कभी इस विशे में हमें सवाल ही नहीं करेंगा, उनको मालूम है, हम इसके लिए डटे हुए रहने वाले लोग हैं, और इसलिए हम इन विशों में कहीं पर भी पीछे नहीं हैं, आदर्णी सभापती जी, इस सदन की उतनम चर्चा के लिए मैं सब का धन्यवाद करते हुए, आखे मैं एक मंत्र का उलेक करते हुए, अपनी मानी को मैं विराम दूँगा, हमारे यहां वेदों में एक महान विचार प्राप्त होता है, तो हम सब के लिए, 130 करोड देश वाच्यों के लिए, यह मंत्र अपने आप में बहुत बड़ी प्रेणा है, वेदों का इन मंत्र कहता है, अयूतो अहम, अयूतो में आत्मा, अयूतो अहम, अयूतो में आत्मा, अयूतम में चक्षु हो, अयूतम स्रोत्रम, अयूतो अहम, अयूतो में आत्मा, अयूतम में चक्षु हो, अयूतम स्रोत्रम, यानि मैं एक नहीं हूँ, मैं अकेला नहीं हूँ, मैं अपने साथ करोडों मानवों को देखता हूँ अनुखव करता हूँ इसलिए मेरी आत्मिक शक्ती करोडों की है मेरे साथ करोडों की द्रश्टी है मेरे साथ करोडों की स्रवन शक्ती कर्म शक्ती भी है आधानिय सभापती जी वेदों की इसी भावना से इसी चेतना से 130 करोड से धिक देशवास्चियों वारा भारत सब को साथ लेकर के आगे बढ़ रहा है आज 130 करोड देशवास्चियों के सपने आज हिंदुस्तान के सपने आज 130 करोड देशवास्चियों के आकांख्षा है इस देश के आकांख्षा है आज 130 करोर देशवास्चों का भविश भारत के उजवल भविश की गारंटी है और इसलिए आज जब देश नीतिया बना रहा है प्रयास कर रहा है तो वो केवल ततकालिन हाली लाग के लिए नहीं लेकिन एक लंबे दुरगामी और 2047 में देश जब आजादी का शतक तब देश को नहीं उचाईओं पड़ ले जाने के सपनों को लेकर के नीव रखी जा रही है और मुझे विस्मास है कि इस काम को हम पूरा करने में अवश्य सफल होंगे मैं फिर एक बार आधर राश्पती जी के बनन के लिए मैं उनका आधर पूर्वक धन्यवाद करते यह सदन में भी जिस तड़ा चर्चा हुए और मैं सच बताता हूँ चर्चा का स्तर भी अच्छछा था बातावरें भी अच्छा था इठीक है कि इससे कितने लाभ होते हैं मुझ पर भी कितना हमला हुआ है हर प्रकार से जो भी कहाए गासक्ता है कहां तिकि मुझे बहुत आनंद होगा कि मैं कम से कम आपके काम तो आया देखिए आपके बन में एक तो कोरोना के कारण ज्यादा जाना नहीं होता नहीं होगा पसे रहते होंगे और घर में भी फिछ फिछ पिछ रदी होगी अब इतना गुसा यहां निकाल दिया तो आपका मन कितना हलका होगे आप घर के अंदर कितने खुशी चैन से समय विताते होंगे तो यह आनंद जो आपको मिला है इसके लिए मैं काम आया यह भी मैं अपना सवभागे मानता हूँ और मैं चाहूंगा यह आनंद लगातार लेत रखिये, मोधी हैं मोका लीजिये, बहुत बहुत धन्यवाद ताड़ो बात्या वाघिनी चीचा भंजे